बिग बॉस बारा क्या दीपिका ककर ने फिक्सिंग से जीती ट्रोफी जवाब में बोली कुछ लोग होते हैं जो ससुराल सिमर कसे टीवी स्टार बनी दीपिका ककर का बिग बॉस का बारागवा सीजन जीतना टेली विजन इंडिस्ट्री की बड़ी कंटोवर्सी बन गया है घर वालों से दूर सौसे भी ज्यादा दिन बिता ने शो को जीतने और फिक्सिंग के लगी आरोपों के बारे में अमर उजाला ने की दीपिका से ये खास मुलाकात जब सल्मान खान ने आपको विजेता घोशित किया तो आपके चेहरे पर खुशी से ज्यादा हैरानी के भाव थे ऐसा क्यों? सल्मान सर मजाक करते रहते हैं तो मेरा नाम उन्होंने पुकारा तो मुझे लगा कि ये फिर मजाक ही कर रहे है सच बोलूं तो मुझे अब तक यकीन नहीं हुआ है क्योंकि ये सफर बहुत ज्यादा कठिन रहा है घर आने के बाद यकीन होना शुरू हुआ है कि मैं बिग बॉस जीत गई हूँ घर वालों से दूर सो दिन कैसे कटे? पूरे 105 दिन इस दोरान मुझे पर बहुत सारे आरोप लगे हर काम पर उंगली उटी तो इस सब का सामना करते हुए खुद को जैसी में हूँ वैसी ही बनाये रखना अपने आप में ही एक बहुत बड़ी चुनावती थी मेरा ये 105 दिन का वक्त जिन्दगी भर मुझे नहीं भूलेगा आपने श्री संथ को अपना बड़ा भाई बना लिया इस सफर में और कितने दोस्त बने? मैंने एक बहुत ही खास रिष्टा श्री संथ भाई के साथ बनाया है और मैं चाहूंगी कि ये आगे भी बरकरार रहे बिग बॉस के घर का माहल अच्छे अच्छे को हिला देता है जब मैं कमजोर पढ़ रही थी वह मुझे संभाल रहे थे बाकी सब के साथ भी अच्छा तालमेल बना लेकिन भाई जैसा रिष्टा दूसरा कोई नहीं अगर आपकी जगे श्री संथ जी जीत जाते तो आपको कैसा लगता? मैं उनके लिए दिल से बहुत खुश होती क्यूंकि उसी वक्त मुझे सबसे ज्यादा खुशी मिल गई थी जब टॉप टू में हम दोनों थे बिग बॉस आपका असली रूप सामने ला देता है मैं और श्री संथ भाई ने हमेशा अपना असली चेहरा ही दर्शकों को दिखाया